प्रथम तहल का न्यूज प्रथम चरण में 18-55 वर्ष के लोगों को शामिल किया गया अब सेप्टेंबर महीने में वैक्सीन के दूसरे चरण का ट्रायल शुरू होने की उमीद है दूसरे चरण में 750 लोगों को ट्रायल में शामिल किया जाएगा दूसरे चरण में 12-65 वर्ष तक के लोगों को वैक्सीन दी जाएगी दरसल PGIMS रौतक देश भर के 9-13 चिकित्सा संस्थानों में शामिल है जहां को वैक्सीन का ट्रायल किया जा रहा है हैदराबाद की कमपनी भारत बायोटेक ने भारतिय चिकित्सा अनुसंधान परिशत ICMR और National Institute of Virology के सहयोग से को वैक्सीन बनाई है PGIMS रौतक में ट्रायल के लिए फार्मा कोलोजी विभाग की प्रोफेसर डॉक्टर सवीता वर्मा को प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर की जिम्मेदारी दी गई है जबकि COVID-19 के स्टेट नोडल अधिकारी डॉक्टर द्रोफ चौधरी और Community Medicine विभाग के डॉक्टर रमेश वर्मा को इन्वेस्टिगेटर है तो हमने उन तीन वॉलेंटियर्स को सेकिंड डॉस भी लगा लिए और ये सभी लोग तंदरूस्त हैं और किसी में किसी भी तरह का साइड इफेक्ट नहीं आया है अब तक in हि 안 में कितना को स्टोर लग चुकि अब तर प्रमारा कि ऄमार पास सेवेटिटीstal आहा है अब फेक्टिव भी या जिस काम के लिए बनाइए उसे लड़ने के शमतह प्रोवाइट करती है या नहीं और यह हमें आवकस्ट रातालिए ञाए पीजाइमेस में जो है अमना जो टार्गेट था जो हम लोगों को दिया गया था वो हम लोगों ने कंप्रेट कर लिया आला और इंडिया में 375 फेज वान में कंप्रेट करने थे वो हम लोगों ने अन्रोल कर लिया और फस्ट डोस जो वैक्सिन किया वो हम लोगों ने लगा सेकंड फेस हमें उमीद है कि फास्ट वीक आप सेप्टमबर में शुरू हो जाएगा और मैं वोलेंटियर से उमीद करूँगा और उनसे रिक्वेस्ट भी करूँगा कि हमारी पीजाइमेस की जो हैर्प्लाइन है उसमें अपना नाम रिस्टर कराएं और देश की सेवा में अ और जो फेस्ट वन कंप्लीट हुआ है उसमें पूरी टीम हमारी लगी हुए थी पीजाइमेस में उसमें आच से दस डॉक्टर थे चार से पार नर्स थी और प्रामेडिकल का स्टाफ था मैं उन सब डॉक्टरों का सब टीम का धन्यवाद करूँगा स्पेशली डॉक्टर अंजुनात, डॉक्टर पमन सिंग, डॉक्टर गुपाल, डॉक्टर श्रेवाद, उन सब का मैं धन्यवाद करूँगा स्टाफ ना जिन्वाद करूँगा। दरसल करोना की रोक थाम के लिए संभावित वैक्सीन के प्रथम चरन का ट्राइल PGI-MS रोहतक में पूरा हो गया है प्रतम चरण में संस्थान में 89 लोगों को वैक्सिन दी गई प्रतम चरण में शामिल 3 यूगों को को वैक्सिन की दूसरी डोस भी दे दी गई है फिलाल देखना होगा कि अब आगे किस तरह के रिजर्ट सामने आते हैं प्रतम तहलका के लिए रौतक से सनी की रिपोर्ट